क्वेश्चन है find the value find the value of following इसका वैल्यू जो है आपको फाइंड करना है। देखिए यहाँ पर कुछ फार्मूला जो मैं लिख रहा हूँ आपको याद होना चाहिए, जैसे कि sine square theta plus cos square theta equals to one होता है, sine theta into cosec theta ये भी वन होता है, sec theta sec ninety minus theta क्या होता है, कॉसेक थीटा होता है, एंड वाइस वर्सा। अगर अगर यहाँ पर एक और फार्मूला याद कर लीजिएगा, cos theta into sec theta ये भी वन होता है। अगर ए प्लस बी जो है 90 डिग्री है तब then tan A into tan B ये भी वन होता है। तो ये सारे फार्मूला का इस्तेमाल इस क्वेश्चन में होने वाला है। देखिए टेन हाँ टेन को हम क्या लिख सकते हैं, साइन बटा में कोस लिख सकते हैं। तो ये हो जाएगा कि ऊपर में कितना हो जाएगा, sine square twenty degree upon में नीचे कोस स्क्वायर ट्वेंटी डिग्री। मैं अब बस ये भी चीज़ आपको समझाने के लिए लिख रहा हूँ, अदरवाइज मैं डायरेक्ट यहाँ से कोसेक को चेंज करके सेक इंटू कोसेक कर, कर सकता था, पर कुछ लोग यहाँ पर समझ में नहीं आएगा, इसी वजह से मैं यहाँ से लिख रहा हूँ। कोसेक सेवेंटी है तो इसको क्या करेंगे हम सेक में कन्वर्ट कर कन्वर्ट कर देंगे, क्योंकि कोसेक इंटू सेक हमें लाना है वन होता है। तो कोसेक सेवेंटी को हम क्या लिख सकते हैं यहाँ से, कोसेक सेवेंटी को हम लिख सकते हैं cosec ninety minus twenty degree, cosec cosec square ninety degree minus का थीटा, ठीक है, प्लस में यहाँ पर कॉट थीटा को हम क्या लिख सकते हैं, cos square twenty degree upon में sine square twenty degree. Cos by sine क्या होता है, कॉट होता है, और इसको हम क्या लिख सकते हैं, सेक स्क्वायर नाइन्टी माइनस का थीटा लिख सकते हैं, सेक स्क्वायर नाइन्टी माइनस का थीटा। इसको टेन पैंतालीस का वैल्यू तो वन होता है, प्लस में टू इंटू टेन पंद्रह डिग्री इंटू टेन पचहत्तर डिग्री। ओके, अब यहाँ से देखिए ये नीचे में क्या बन जाएगा आपका, sine square twenty degree upon में ये नीचे में क्या बन जाएगा, ये सेक बन जाएगा, और सेक क्या हो जाएगा, कॉस में मल्टीप्लाई हो जाएगा। तो यहाँ पर क्या लिख देंगे हम, cos square twenty degree into sec square क्या हो जाएगा, ट्वेंटी डिग्री। सिमिलरली यहाँ पर भी यही होगा, कॉस स्क्वायर ट्वेंटी डिग्री, ये sec square ninety minus theta क्या होता है, अभी मैंने बताया sec ninety minus theta cosec theta होता है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका cosec square twenty degree, cosec square twenty degree, और जो साइन पहले से ये भी यहाँ पर हो जाएगा साइन स्क्वायर ट्वेंटी डिग्री। बाकी जो है ये एज इट इज यहाँ से उतार देंगे।
अब यहाँ से देखिए ये प्रॉपर वैल्यू क्या दे देगी, वन दे देगी, ये भी वैल्यू क्या दे देगा हमें, वन दे देगा। तो हमें बचा क्या, sine square twenty degree plus में कॉस स्क्वायर ट्वेंटी डिग्री, और ये क्या बचा प्लस में two into tan fifteen degree into tan पचहत्तर डिग्री। ये मैंने आपको एक फार्मूला लिखा है, sine square theta plus cos square theta क्या होता है, वन होता है। Sine square theta plus cos square theta क्या हो जाएगा, यहाँ वन हो जाएगा, प्लस में टू इंटू, देखिए tan A into tan B, tan A into tan B कब वन होता है, जब ए बी का जोड़ कितना होता है, नब्बे होना चाहिए। तो पचहत्तर और पंद्रह कितना होता है, नब्बे होता है, तो tan A into tan B क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा। तो यहाँ से one plus two into one कितना हो जाएगा, टू इक्वल्स टू थ्री। तो इस क्वेश्चन का आंसर कितना जाएगा, थ्री आ जाएगा।